नमस्कार दोस्तों आपको यह पता होगा कि 30 जून को राद 12 बजे भारत सरकार ने GST लागू कर दिया था आज हम आपको GST के बारे में कुछ आमजी फैक्स बताएंगे पहला जब हम एक वस्तों को अलग अलग राज्यों से खरीटते हैं तो हमें अलग अलग तेक्स देना पड़ता है GST बील के द्वारा यह तेक्स हमें अलग अलग नहीं देना परेगा दूसरा, GST एक अंतराक्सकर का रूप है जो के इंद्यों राज्य सरकार दोनों द्वारा लागू किया जाएगा तीसरा, GST के लागू होने के बाद संपून भारत में एक ही प्रकार का तेक्स लगेगा जिसे से वस्तों तथा सेवाव के मूल में स्थरता रहेगी जोता, GST भी लगू होने से सर्वीस, टेक्स, सिलेंडर गेस, टेक्स, स्टेच सेल्स, टेक्स और वेट जिसे सभी टेक्स समाप्त हो जाएंगे पाच्वा, कुछ एसी भी वस्तों है जिने GST भी से बाहर रखा गया है जिसे साराब इस राजी सरकार खुद टेक्स ताय करती है छटा, पेत्रों दीजर, एलपीजी, रोसरी गेस, आदि इसे वस्तों को भी GST भी से बाहर रखा गया है इन पर केंदर सरकार तथा राजी सरकार मील कर टेक्स लगाएगी दोस्तों जानने से पेले हमारे यूटूब चेनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए